डॉक्टर बालियान अपने इलाके में नहीं जा पाए, आप वहां से सांसद हैं, लोगों ने आपको वोट दिए, वहीं से बैरंग लौटना पड़ रहा, क्या हो गया?
देखिए रोहित जी, Shoram एक ऐतिहासिक गांव है। सर्व खाप पंचायत का हेडक्वार्टर गांव Shoram में है पूरे देश का। कल Shoram में एक आम किसान राजवीर सिंह की तेरहवीं थी। मैं 7 साल से सांसद हूँ। मेरा स्वभाव है कि अपने क्षेत्र में सबके दुख सुख में जाता हूँ। तो मैं राजवीर सिंह की तेरहवीं में उनकी रस्म पगड़ी पे बैठा हुआ था। राष्ट्रीय लोकदल के 5-6 कार्यकर्ता, जिनमें उनका ब्लॉक अध्यक्ष भी शामिल था, वहां आए और बदतमीजी शुरू कर दी, नारेबाजी शुरू कर दी। जिनके परिवार में तेरहवीं थी उन परिवार वालों ने धमकाते हुए वहां से भगा दिया। उसके बाद मैं वहां से निकल कर आया, लेकिन मुझे बाद में पता लगा कि मेरे निकलते ही राष्ट्रीय लोकदल के एक नेता, जिनकी 26 जनवरी को लाल किले पे भी फेसबुक लाइव इन्होंने किया था, वो वहां मौजूद थे। और ये एक षड्यंत्र था एक तरह से ये दिखाने का कि मेरे क्षेत्र में मेरा विरोध है। अब अगर लोकदल के पदाधिकारी होंगे तो जाहिर तौर पर मेरे साथ तो होंगे नहीं, लेकिन एक तरह से एक तेरहवीं की उसमें पहुंचना और वहां पे बदतमीजी करना, ये हमारे संस्कार नहीं है साहब। ठीक है, जो नेता दिल्ली में राजनीति करते हैं, जो किसी के सुख में दुख में शामिल नहीं होते, उनके लिए तो ठीक है, लेकिन मेरे जैसे एक जो साधारण परिवार से आता है, जिसकी कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं, हम लोग अपनी मेहनत पे अपनी पार्टी के दम पे यहाँ हैं, और अगर हम लोगों के सुख दुख में नहीं जाएंगे तो हमारा काम नहीं चल सकता। ये कोई राजनीतिक कार्यक्रम नहीं था, ये इस तरह का कार्यक्रम था।
जी।
परसों की अगर बात करें, 2 दिन पहले मैं भैंसवाल में था, चौधरी उदयवीर सिंह खाप चौधरी है बत्तीसा खाप के, उनके यहाँ पे था।
हम्म हम्म
वहां पे समाजवादी पार्टी के एक प्रत्याशी रहे हैं, इस बार थाना भवन से चुनाव लड़ा, उनके परिवार के 10-12 लोग पहुंचे और उन्होंने नारेबाजी शुरू की।
हम्म हम्म
तो रोहित जी, मैं तो खुद बताना चाहता हूँ देश की जनता को कि हर गांव में हर पार्टी के लोग रहते हैं।
हम्म
अगर हम एक दूसरे के प्रति इस तरह से करेंगे, सबका अपना विचार है, सबकी अपनी अभिव्यक्ति कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर बदतमीजी करेंगे तो शायद लोकतंत्र में नहीं चल सकता।
जी।
और ये जो दिल्ली के नेता है, ये कभी कभी आते हैं, साल डेढ़ साल में ट्वीट ट्वीट खेलते हैं दिल्ली में बैठकर।
लेकिन डॉक्टर साहब, डॉक्टर बालियान,
क्षेत्र में अगर कोई समस्या आती है तो हमारे जैसे कार्यकर्ता हर जगह मौजूद रहते हैं।
लेकिन
तो ये बड़े दुख की बात है कि इस तरह का माहौल पश्चिम Uttar pradesh में पैदा किया जा रहा है।
लेकिन डॉक्टर बालियान, इस बात को तो आप नहीं नकार सकते ना कि आपकी पार्टी के खिलाफ, केंद्र की सरकार के खिलाफ लोगों में गुस्सा है। कई जगह तो बता रहे हैं किसानों ने बोर्ड लगा दिए कि BJP वालों का गांव में घुसना मना है, क्या कीजिएगा वहां?
पहली बात तो किसान नेताओं ने कहीं बोर्ड नहीं लगाए, और किसान नेताओं का इन दोनों घटनाओं में कोई हाथ नहीं है किसी के किसान नेता का, ना किसान यूनियन का ना किसान नेता का। एक घटना में समाजवादी पार्टी का हाथ है, एक घटना में राष्ट्रीय लोकदल का हाथ है। और जो एक दो जगह बैनर लगाने का प्रयास किया वो इन्हीं पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा किया गया।
हम्म
हम एक अनुशासित पार्टी के कार्यकर्ता हैं, भारतीय जनता पार्टी का वोट बैंक है। 2019 में सबने मिलकर मेरे खिलाफ चुनाव लड़ा, और 2022 और 2024 में भी उनका स्वागत है, वो आके यहाँ चुनाव लड़ सकते हैं।
हम्म
लेकिन ये लोग जो दिल्ली में बैठ के माहौल खराब करना चाहते हैं, ये जो आपस में समाज को लड़ाना चाहते हैं, जब लड़ाई होती है और कहीं ना कहीं समाज संकट, यही Shoram गांव के लोग 2013 के दंगों में पुरबालियान में मारे गए, काफी लोग घायल हुए। Sanjiv Baliyan वहां था। जो नेता आज पंचायत करने के लिए Shoram में आए हैं, वो कभी खैर खबर लेने के उस समय नहीं आए। जब भी हम संकट में होते हैं, नेता दिल्ली भाग जाते हैं, ये अपना फोन बंद कर लेते हैं, इनका फोन नंबर भी ज्यादा लोगों के पास नहीं है।
हम्म हाँ।
हमें जनता के बीच में रहना, राजनीतिक विरोध हो सकता है, करें, हमें कोई दिक्कत नहीं, वोट ना दें, जहां जिसकी विचारधारा वहां वोट दें, लेकिन ये अधिकार किसी को भी नहीं है कि कोई किसी पार्टी का कहीं पाए और उस पार्टी के खिलाफ आप नारे लगाना शुरू कर दो।
हम्म
अपनी बात कहने का लोकतंत्र में सबको अधिकार है। मैं चुना हुआ जनप्रतिनिधि हूँ, मेरे क्षेत्र की 25 लाख जनता है जिन्होंने मुझे चुना है, वो जनता मेरे से एक्सपेक्ट करती है कि मैं उनके सुख दुख में शामिल रहूं।
हम्म
अगर इस तरह की हरकतें हर गांव में होंगी तो मैं कैसे जनता के बीच में जाऊंगा? फिर तो मैं भी ट्विटर वाला नेता बनकर दिल्ली में बैठूंगा।
पर आप अगर लोग आपसे नाराज नहीं हैं तो जयंत चौधरी की पंचायत में, नरेश टिकैत, राकेश टिकैत की पंचायतों में, प्रियंका गांधी वाड्रा जिन पंचायतों में है, हजारों लाखों लोगों की भीड़ क्यों आ रही है?
दोस्त
ये वही लोग तो होंगे ना जो आपसे नाराज हैं, सरकार से नाराज हैं।
देखिए, लाखों की तो मत कीजिए, हाँ हजारों की तादाद में मैं मान सकता हूं। और देखिए उनका काम है, अगर मेरी पार्टी के प्रति कोई नाराजगी है तो उसे दूर करने का काम हम कर रहे हैं, हम लोगों के बीच जा रहे हैं। केंद्र सरकार में मंत्री होने के नाते, इस पार्टी का सांसद होने के नाते मेरा दायित्व है कि मैं लोगों के बीच में अपनी बात लेकर जाऊं।
हम्म
विचार भिन्न हो सकते हैं, कोई मेरी बात माने या ना माने वो इसकी इच्छा है, मैं किसी को कन्विंस कर पाऊं या ना कर पाऊं वो एक अलग बात है।
हम्म
लेकिन अगर मैं उनकी बात सुनता हूं, मैं उनकी बात सुनता हूं जाके, मैं सब खाप चौधरी से मिला हूं करीब करीब सबसे, मैंने अपनी बात की, जो उन्होंने बात की मैं अपने पार्टी नेतृत्व के सामने रखूंगा।
हम्म
हो सकता है आज कोई विरोध है, कल परिस्थितियां बदल जाए और जिन्हें ऐसा है कि बहुत विरोध है वो चुनाव में आ जाए, लेकिन चुनाव से पहले कम से कम समाज का माहौल ना खराब करें। हम बहुत समस्याओं से गुजरा है Muzaffarnagar, बड़ी मुश्किल से हम विकास के पथ पे आए हैं, हमें शांति से रहने दीजिए। ये जो हेलीकॉप्टर वाले नेता हैं जो बाहर से आते हैं और भाग जाते हैं, ये नेता माहौल खराब करते हैं और चले जाते हैं।
सर, ये हेलीकॉप्टर वाले कौन है जिनका आप नाम नहीं ले रहे लेकिन निशाना सारा उन्हीं पर साध रहे हैं? कौन है दिल्ली वाले?
जी जी, आपने नाम तो लिया था, जो लोग पंचायतें कर रहे हैं वो हेलीकॉप्टर वाले नेता ही हैं सारे। परसों समाजवादी पार्टी थे, कल राष्ट्रीय लोकदल था, मैं पार्टी का नाम ले रहा हूं। और घटना के 10 मिनट बाद दिल्ली से ट्वीट होता है। मैं पूछना चाहता हूं कि 2013 के दंगों में जब Shoram में लोग मारे गए क्यों नहीं आए? जब Shoram में संकट हुआ जब ये लोग क्यों नहीं आए? उसके बाद ये कभी Shoram क्यों नहीं आए? मैं तो Shoram हर महीने जाता हूं, मैं तो उनके बीच में रहता हूं।
डॉक्टर।